Hello guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप लोग? I hope you are good और सेफ होंगे अपने अपने घरों में। तो आज मैं आपके साथ stamio ब्रांड के amla bhringraj विद बादाम रोगन hair oil का एंड shampoo का review शेयर करने जा रही हूँ, प्लस demo. समर्स आ चुके हैं। समर्स के टाइम पर बालों का hair fall बहुत ज़्यादा होना शुरू हो जाता है। बालों में डैंड्रफ, इचीनेस एंड बहुत सारी प्रॉब्लम्स बालों के अंदर हो जाती है। तो ऐसे में अगर आप एक अच्छा shampoo और ऑयल सर्च कर रहे हो तो मैं आपके साथ ऐसा ही hair oil and shampoo share कर रही हूँ, जो कि बहुत ही बेनिफिशियल है, आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो ये है वो shampoo, मैंने outer packing and inner packing दोनों ही आपके साथ शेयर कर दी है। तो चलिए मैं पहले सबसे पहले इस ऑयल के बारे में बता देती हूँ। हंड्रेड एम एल का ये प्रोडक्ट है, फोर फोर्टी सेवन इसका प्राइस है। टू इयर्स की सेल्फ लाइफ मिल जाती है। ब्रांड इसका stamio है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो इसके बेनिफिट्स जो भी हैं। सबसे पहली चीज़ बता देती हूँ मैं आपको कि ये सुटेबल है for all hair types and man and women दोनों ही इसको यूज़ कर सकते हैं, which is a very good thing. And इसके बेनिफिट्स जो आपको बता देती हूँ, hair fall होने से बचाता है, उम्र से पहले जो वाइट हेयर हो जाते हैं उनको हेल्प करता है दूर करने में, एंड बालों में चमक लेके आता है, डैंड्रफ दूर करता है, मजबूत करता है बालों को। और आप बा, अब बात कर लेते हैं हम shampoo के बारे में। तो shampoo भी देख सकते हो उसकी पैकिंग सेम है, हंड्रेड एम एल का, सॉरी ये टू हंड्रेड एम एल का प्रोडक्ट है। फोर फोर्टी सेवन इसका ही प्राइस है। टू इयर्स की सेल्फ लाइफ मिल जाती है इसमें। इसको भी दोनों ही यूज़ कर सकते हैं, man and women, and suitable है फॉर ऑल हेयर टाइप्स के लिए। तो ये भी hair fall को रिड्यूस करता है, हेल्प करता है रिड्यूस करने में, एंड डैंड्रफ को दूर करता है, प्रमोट करता है हेल्दी हेयर ग्रोथ को, एंड साथ ही साथ कूल कामिंग आपको फील होगा इसको यूज़ करने के बाद में, चमक लेके आता है बालों में, लस्टर एंड वॉल्यूम प्रोवाइड करता है। एंड इसको यूज़ कैसे करते हैं सारा कुछ इस पर मेंशन है। तो काफ़ी सही में कोई प्रोडक्ट लगा है, देख सकते हैं टू हंड्रेड का एम एल का ये प्रोडक्ट मिल जाता है जो कि काफ़ी इनफ है। एंड बालों में लगाने के बाद में भी झाग बहुत अच्छे से खासे से हो जाते हैं। अभी इसके बारे में मैंने आपको बता दिया, अब मैं आपको उसको यूज़ करके भी दिखाई दूँ। सबसे पहले मैं ऑयल यूज़ करने वाली हूँ। तो इस तरीके की पैकिंग मैंने जैसे पहले स्टार्टिंग में आपको दिखाया था। तो एक कैप मिल जाती है इसके साथ में इस तरीके की, जो आप ना ओपन करोगे इस तरीके से एंड इस तरह से ओपन हो जाता है। और अगर आप कटोरी में डाल के अपने बालों में अप्लाई करना चाहते हो तो कर सकते हो इस तरह से, वरना इसके साथ में एक इस तरह की कॉम्बी आ जाती है जिससे कि एप्लीकेशन बहुत ही ईजी हो जाता है। तो इसको इस तरह से ओपन करना है इसके अंदर, एंड इसके अंदर एक इस तरीके की लिड मिल जाती है। इसको निकाल के आप वापस इस कॉम को अप्लाई कर सकते हो। एंड बहुत ही ईजीली इससे जो प्रोडक्ट है, ऑयल है, वो बहुत ही ईजीली निकल आता है। तो एप्लीकेशन बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाता है। मुझे काफ़ी पसंद है इस तरीके का जो कॉम्स होते हैं ना, उससे अप्लाई करने में ऑयल बहुत ही अच्छा लगता है।
तो मैं अपने बालों में अप्लाई करके दिखा देती हूँ। वही इजी सा तरीका है जो मेनली सबको पता ही होगा। तो इस तरीके से कॉम आपको इस तरह से लेके चले जाना है और थोड़ा सा प्रेस करना है बॉटल को और ऑयल ना आराम से अपने आप निकल आता है। तो मैं इस तरह से अप्लाई कर रही हूँ बालों में, देख सकते हो। अगर आप अच्छे से मांग निकाल के करना चाहते हो वो भी कर सकते हो, मांग निकाल के भी ना करना चाहो तो इस तरह से कॉम को अप्लाई करोगे ना, वो मांग जो ऑयल है ना वो जड़ों में ही जाएगा डायरेक्टली। तो इसलिए मेरे को ये ज़्यादा अच्छे लगते हैं इस तरीके के प्रोडक्ट जिसके अंदर कॉम जो मिलता है ना इस तरीके का ऑयल में। तो वो क्योंकि होता है ना कि मांग निकालने की ज़रूरत नहीं है, बस इस तरह से आप बस घुमाते चले जाओ बालों के अंदर और अप्लाई हो जाता है बहुत अच्छे से ऑयल। जड़ों में लगा लिया, मैं सारे बालों में इस तरह से अप्लाई कर लूँगी। आप देख सकते हो कितने ईजिली ये अप्लाई हो गया ना, और अच्छे से अब इस पर स्प्रेड कर लूँगी, मसाज कर लूँगी हेयर पे। अब बालों में मैं इस तरह से मसाज करूँगी, हल्के हाथों से करूँगी। ये मैंने स्पीड बढ़ा रखी है वीडियो की, बट बहुत ही हल्के हाथ से मसाज करनी है, लगभग पाँच मिनट तो करनी ही करनी है। ओके, तो अब मैं दो घंटे बाद shampoo से वॉश करूँगी। तो shampoo की पैकिंग मैं आपको दिखा दे रही हूँ। इनर पैकिंग इस तरीके की है, इस तरीके की पंप मिल जाती है। टू पंप ना मेरे बालों के लिए टू पंप बहुत ही इनफ था। टू पंप में बहुत अच्छे खासे झाग हो गया था। तो इसके बारे में सारा कुछ आपको बता चुकी हूँ। फोर फोर्टी सेवन भी इसका ही प्राइस है, सारा कुछ मैंने आपको मेंशन कर दिया था, बता दिया था। अब मैं इसका प्रोडक्ट दिखा देती हूँ आपको किस तरीके का ये प्रोडक्ट है। आप देख सकते हो कलर इसका किस तरीके का है। अच्छा, ऑयल के अंदर आपको स्मेल नहीं मिलेगी, बस एक bhringraj टाइप की ना आयुर्वेदिक जैसी वैसी ही स्मेल मिलेगी, स्ट्रॉन्ग नहीं है बिल्कुल भी। बट shampoo की जो है वो थोड़ी सी इसकी जो स्मेल है वो थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग है। अगर आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो आप एक बार सोच लीजिएगा इस चीज़ के बारे में। बट ठीक थी मेरे हिसाब से, क्योंकि आयुर्वेदिक जो भी प्रोडक्ट्स होते हैं ना उसमें थोड़ी बहुत तो स्मेल मिलती ही है। तो इसलिए प्रोडक्ट है। अब मैं आपको अप्लाई भी करके दिखाती हूँ अपने हेयर में। तो टू से थ्री मैंने पंप लिया है shampoo. उसके बाद मैं अपने बालों को पहले गीला कर लूँगी अच्छे से, उसके बाद में मैं इसको अप्लाई करूँगी। आप चाहो तो किसी आ, किसी बर्तन में shampoo लेके इसे पानी ऐड करके फिर भी अप्लाई कर सकते हो, वो भी बहुत अच्छा तरीका होता है। मैंने अभी ऐसे ही अप्लाई किया और अच्छे से मसाज करूँगी। मैं इसे टू से थ्री मिनट मैंने इसको मसाज किया था एंड then मैंने वॉश कर लिया था अपने हेयर को, नॉर्मल वाटर से ही वॉश किया है। ओके, तो मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। अभी थोड़ा सा shampoo है वो निकाल देती हूँ। ओके, मेरा हेयर बहुत अच्छे से वॉश हो चुका है। अब मैं ड्राई करने के बाद आपको दिखाती हूँ नेचुरल लाइट में किस तरीके मेरे हेयर लग रहे हैं। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे हेयर पहले कितने स्टिकी स्टिकी ऑयली ऑयली लग रहे थे ना, तो अभी बहुत अच्छे से क्लीन हो गया मेरे हेयर और चमक भी आप देख सकते हो। वॉल्यूम भी एक इंस्टेंट वॉल्यूम मेरे हेयर को मिल चुका है, जो कि मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था। तो मेरे बालों में चमक भी देख सकते हो आप बहुत ही अच्छे से चमक आ रही है, बहुत ही अच्छा लग रहा है मेरा हेयर। मुझे ये पर्सनली बहुत अच्छा लगा ये oil and shampoo. Best result के लिए हफ्ते में दो बार इसको यूज़ करना है और ऑयल के साथ shampoo यूज़ करोगे तो और भी अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। तो personally I really like this product. अगर आपको अच्छा लगता है ये प्रोडक्ट, अगर आप परचेज़ करना चाहते हो तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप चाहो तो देख सकते हो। तो मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching.